नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 14 दिसंबर बुधवार सुबह सवा छह बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान की 27 नई नगरपालिकाओं में चुनाव की तैयारी शुरू हो गई है। इन नगरपालिकाओं में 16 दिसंबर से 30 दिसंबर के बीच वार्डों के आरक्षण के लिए जिला स्तर पर लॉटरी निकाली जाएगी। वर्ष 2011 की जनसंख्या के आधार पर इन नगर पालिकाओं का गठन किया गया है। अभी सरकार की ओर से इन नगरीय निकायों में वार्डों का निर्धारण किया जा रहा है। बीते दिनों स्वायत्त शासन विभाग की ओर से नई नगर पालिकाओं में वार्डों का गठन और परिसीमांकन के निर्देश जारी किए गए ताकि इन नगर पालिकाओं में चुनाव करवाए जा सके। वार्डों के गठन और परिसीमन की जिम्मेदारी जिला कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारियों के पास है। ऐसे में स्वायत्त शासन विभाग ने संबंधित अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिए हैं कि नवगठित नगर पालिका की मतदाता सूची बनाने की भी तैयारी की जाए। वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना के तहत मंगलवार को प्रदेश भर के 1080 यात्री तिरुपति के लिए रवाना हुए। वरिष्ठ नागरिकों की ट्रेन जयपुर के दुर्गापुरा रेलवे स्टेशन से सुबह ग्यारह बजकर पचास मिनट पर रवाना हुई। इसमें जयपुर संभाग के अलावा bikaner, जोधपुर, अजमेर संभाग के यात्री दुर्गापुरा से ट्रेन में सवार हुए। वहीं भरतपुर संभाग के यात्री सवाई माधोपुर से ट्रेन में सवार हुए, जबकि कोटा और उदयपुर संभाग के यात्री कोटा रेलवे स्टेशन से ट्रेन में सवार हुए। वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना के तहत यह सातवीं ट्रेन रवाना हुई। जयपुर से ट्रेन में 745 वरिष्ठ नागरिक रवाना हुए। इसमें जयपुर और दौसा जिले के एक सौ पैंसठ यात्री सवार हुए। वहीं झुंझुनू, सीकर व अलवर जिले के 175 यात्री रवाना हुए। जयपुर से ही जोधपुर संभाग, अजमेर संभाग, bikaner संभाग के साथ हनुमानगढ़ व sriganganagar के यात्री रवाना हुए। इससे पहले सुबह ही जयपुर दुर्गापुरा रेलवे स्टेशन पर जयपुर, bikaner, जोधपुर व अजमेर संभाग के यात्रियों को बुला लिया गया। रसोई गैस सिलेंडर लीकेज से होने वाले हादसों को रोकने के लिए इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड ने फाइबर के सिलेंडर बाजार में उतारे। इन सिलेंडर की खासियत ये है कि ये लीकेज के बाद आग लगने पर भी फटते नहीं बल्कि पिघल जाते हैं। यही नहीं, ये सिलेंडर लोहे के सिलेंडरों की तुलना में 60% हल्के होते हैं, लेकिन लोगों को इन सिलेंडरों की जानकारी नहीं होने और कंपनी डीलर्स की तरफ से प्रचार प्रसार नहीं करने के कारण लोग इसका उपयोग ही नहीं कर रहे। वर्तमान में फाइबर के सिलेंडर केवल IOCL कंपनी ही उपलब्ध करवा रही है। हिंदुस्तान पेट्रोलियम और भारत पेट्रोलियम इन सिलेंडरों को अभी अपने ग्राहकों को उपलब्ध नहीं करवा रही है। करीब एक साल पहले IOCL ने राजस्थान में फाइबर सिलेंडर मार्केट में उतारे, लेकिन तब से अब तक एक फीसदी ग्राहकों के घरों में भी ये सिलेंडर नहीं पहुंच सके। विश्वविख्यात पर्यटन स्थल जैसलमेर में कोरोना की वजह से दो साल तक लगभग पूरी तरह दूर रहे विदेशी सैलानियों का इस साल भी आगमन बहुत कम है। इसकी बड़ी वजह यूरोपीय देशों, जिनमें प्रमुख फ्रांस, इटली, जर्मनी आदि प्रमुख में भारी आर्थिक मंदी का माहौल है। इसके अलावा मध्य एशियाई देश कतर में 20 नवंबर से चल रहे फुटबॉल के फीफा विश्व कप का आयोजन भी सैलानियों के भारत में न आने का एक कारण बना हुआ है।
जयपुर एयरपोर्ट प्रबंधन ने हवाई जहाज में यात्रा करने वाले अपने यात्रियों के लिए एक नई एडवाइजरी जारी की है। अगर आप अपनी फ्लाइट टेक ऑफ करने से कुछ देर पहले ही एयरपोर्ट पहुंचते हैं तो आपकी फ्लाइट छूट सकती है। एयरपोर्ट पर यात्रियों के समय पर पहुंचने को लेकर नियमों को सख्त किया जा रहा है। इसके तहत अब घरेलू उड़ानों में यात्रा करने वाले यात्रियों को यात्रा से दो घंटे पहले एयरपोर्ट पहुंचना होगा, जबकि इंटरनेशनल उड़ानों में सफर करने वालों को तीन घंटे पहले पहुंचना होगा। करौली कलेक्टर के व्यवहार को लेकर जलदाय विभाग के इंजीनियर काम बंद कर हड़ताल पर उतर आए हैं। जयपुर में जल भवन पर एकत्र होकर इंजीनियरों ने नारेबाजी और प्रदर्शन किया। इसके साथ ही हाथों पर काली पट्टी बांध विरोध दर्ज कराया। Graduate engineer association of Rajasthan के बैनर तले इंजीनियर विरोध प्रदर्शन किया गया। एसोसिएशन के अध्यक्ष आनंद प्रकाश ने बताया कि हिंडौन सिटी में दूषित पानी के मामले को लेकर करौली जिला कलेक्टर की ओर से जलदाय विभाग के अधीक्षण अभियंता के साथ अमानवीय व्यवहार किया जा रहा है। दौसा अर्बन कोऑपरेटिव बैंक के अध्यक्ष व उपाध्यक्ष के लिए मंगलवार को चुनाव में अध्यक्ष पद के लिए कृष्ण अवतार शर्मा को नौ, जबकि रेणु चौधरी को तीन वोट मिले। वहीं राजीव धोकरिया निर्विरोध उपाध्यक्ष चुने गए। रेणु चौधरी, कपिल पुरोहित व कृष्ण अवतार शर्मा ने नामांकन दाखिल किए थे। कपिल पुरोहित ने नाम वापस ले लिया। चुनाव को लेकर गहमा-गहमी बनी रही। भाजपा की जन आक्रोश यात्रा में नेताओं के बीच चल रही खींचतान सामने आने लगी है। मामला अलवर का है। यहां यात्रा के दौरान दो महिला नेताओं के बीच जमकर मारपीट हुई। दोनों ने एक दूसरे पर थप्पड़ भी बरसाए। मामला इतना बढ़ गया कि वहां मौजूद लोगों को बीच बचाव करना पड़ा। इधर इस यात्रा से पहले हुई बैठक में भी दो भाजपा नेताओं के बीच बहस हो गई। बहस इतनी बढ़ गई कि मंडल अध्यक्ष ने दूसरे नेता को धमकाया कि यहां से जाओ नहीं तो उठाकर गाड़ी में पटक दूंगा। ये पूरा मामला अलवर के थाना गाजी का है। जयपुर महानगर की आबादी लगातार बढ़ती जा रही है। आबादी का सबसे ज्यादा दबाव पब्लिक ट्रांसपोर्ट में रेलवे पर पड़ रहा है। अकेले जयपुर जंक्शन से ही रोजाना एक से डेढ़ लाख लोग रेल में सफर कर रहे हैं। मुश्किल ये है कि फैलते महानगर के चलते अकेला जयपुर जंक्शन सबसे ज्यादा दबाव झेल रहा है। इसी का समाधान निकालने के लिए अब खातीपुरा रेलवे स्टेशन को पूरी तरह से तैयार कर दिया गया है। यह जयपुर जंक्शन का लगभग भार आधा कम कर देगा। राजस्थान के प्रारंभिक शिक्षा विभाग के पंजीयक शिक्षा विभाग कार्यालय की लापरवाही और लेट लतीफी इन दिनों प्रदेश के नब्बे हजार युवक और युवतियां भुगत रहे हैं। दो महीने पहले जिस डीईएड एग्जाम का रिजल्ट घोषित किया गया, उसकी काउंसलिंग करके एडमिशन देने का सिलसिला अब तक शुरू नहीं हो पाया है। निदेशालय स्तर पर इतनी गंभीर लापरवाही के चलते डीएलएड का ये सेशन भी विलंब से शुरू होने वाला है।
केरल विधानसभा ने राज्यपाल को राज्य के विश्वविद्यालयों के कुलाधिपति के पद से हटाने का प्रस्ताव पास कर दिया है। पिछले महीने ही केरल सरकार ने राज्यपाल आरिफ मोहम्मद खान को राज्य के कुलाधिपति पद से हटा दिया था। सरकार ने 10 नवंबर को विश्वविद्यालय के नियमों में संशोधन किया, जिससे राज्यपाल को कुलाधिपति पद से हटाया जा सके। इस पद पर कला और संस्कृति क्षेत्र से जुड़े किसी शख्स को नियुक्त किया जाएगा। राजस्थान के जयपुर में आदर्श नगर विधानसभा क्षेत्र में निर्वाचन कार्यों में लापरवाही बरतने के कारण चार बीएलओ को राजस्थान सिविल सेवा वर्गीकरण नियंत्रण अपील नियम उन्नीस सौ अट्ठावन के तहत तत्काल प्रभाव से निलंबित किया गया। निर्वाचक रजिस्ट्रीकरण पदाधिकारी आदर्श नगर सिराज अली जैदी ने बताया कि इमरान कुरैशी कनिष्ठ सहायक कार्यालय रजिस्ट्रार सहकारी समिति जयपुर, जितेंद्र मीणा कनिष्ठ सहायक निदेशालय पशुपालन विभाग जयपुर, मनमोहन शर्मा कनिष्ठ सहायक उप निदेशक आयुर्वेद विभाग जयपुर एवं पंकज कुमार जाट कनिष्ठ सहायक नगर निगम ग्रेटर जयपुर को तत्काल प्रभाव से निलंबित किया गया। सुप्रीम कोर्ट में बिल्किस बानो की याचिकाओं पर मंगलवार को जस्टिस अजय रस्तोगी और जस्टिस बेला माधुर्य त्रिवेदी की पीठ को सुनवाई करनी थी, लेकिन जस्टिस बेला ने सुनवाई से पहले ही बेंच से खुद को अलग कर लिया। हालांकि उन्होंने ऐसा करने की वजह नहीं बताई। जस्टिस अजय रस्तोगी और बेला एम त्रिवेदी की पीठ ने कहा कि मामला किसी दूसरी बेंच को सौंप दिया जाए। फिलहाल बिल्किस की याचिका पर सुनवाई टल गई है। अब दूसरी बेंच मामले की सुनवाई करेगी। इसकी तारीख के बारे में अभी कोई जानकारी नहीं आई है। बिल्किस बानो ने 30 नवंबर को सुप्रीम कोर्ट में दो याचिकाएं दाखिल की थी। राजस्थान सरकार ने संविदा कर्मियों को नियमित करने के लिए प्रोसेस तो शुरू कर दिया, लेकिन 45 साल से अधिक आयु के युवक और युवती इस दौड़ में शामिल नहीं हो सकेंगे। ऐसे संविदा कर्मियों को या तो नौकरी से बाहर जाना पड़ेगा या फिर संविदा कर्मी के रूप में ही काम करना होगा। दरअसल ओवर एज कैंडिडेट्स को नियमित नहीं किया जा रहा है। इसी नियम के विरोध में bikaner के शिक्षा निदेशालय पर धरना प्रदर्शन किया जा रहा है। झालावाड़ शहर के बीच भवानी पार्क में सड़क सुरक्षा पार्क लगभग बनकर तैयार है। अब पार्क में चिकित्सालय, bus stand, railway station, railway track आदि बनाए जा रहे हैं, जिसमें विद्यार्थियों को बचपन से ही सड़क सुरक्षा व यातायात नियमों की जानकारी मिल सकेगी। पार्क बच्चों के लिए जनवरी 2023 से शुरू कर दिया जाएगा। राजस्थान में ऐसे पार्क हर जिले में बनाने की घोषणा राजस्थान सरकार ने बजट में की थी। इस पार्क के बनने के बाद विद्यार्थियों को बचपन से ही सड़क सुरक्षा व यातायात नियमों की संपूर्ण जानकारी हो सकेगी। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।